ज़ो बाजरी और गुड की घुगरी अगर शरत रितू में खाएं तो पित शामक वा वायू दोश को हरने में मदद मिलती है हमारे बापु जी ने अपने सादकों के अच्छे स्वास्थ के लिए अन्य कई तरह की खोजे की है शरत रुतू शुरू होती है रुतू परिवर्तन होता है शरीर में जो पित कठा है वो प्रकोपित होता है इन दिनों में जव और बाजरी को उबाल कर उसमें गुड डाल कर घुगरी बनाई जाती जैसे दलिया उबाल के खाते न अत्वा और कोई उबली वह वस्तु चने बने उबालते उसमें मिर्च मसाला डालते जवार और बाजरी उबालते होए उसमें गुड डाल दिया जाता है एक किलो जवार बाजरी तो सो ग्राम गुड गुगरी बनती है वो पित्य शामक वायुदोश को हरने वाली होती है इस सिजन में चंद्रविहार, गर्बा, गुर्की गुगरी, फूल, कपूर, चंदन से देव का पूजन और अंतरियामी देव अपना आत्म है इस भाव से उस अंतरचैतन्य का भी सनमान करते वे स्वास्त्य का वातवन बनाना चाहिए इन दिनों में कडवारस, पित्य शामक होता है जैसे ज्वर्रुधी, करेले, सुदर्शन, चुर्ण, नीम की पत्तियां, अत्वान तरचाल, चिरायता, इंद्रोजय, आदी सेवन करना स्वास्त्य की रक्षा के लिए हित्कारी इन दिनों में धूप से खूब अच्छी तरह से बचना चाहिए इन दिनों में अधिक दबा के भोजन करना बिमारी को, बुखार को, अजीरन को, पित्त प्रकोप को बुलाना है इन दिनों में निद्रा ठीक से लेनी चाहिए कम निद्रावाले को पित प्रकोप की तकलीफ का शेकार होने की संभावना है तेल के तले हुए पदार्त और खूब नमकिन चरपरे लसुन दही छाच खटाई अद्रक नमक मिर्ची राई उड़द अथवा खमीर लगी हुई चीजों से बचना चाहिए जैसे जलेवी का आटा पहले विगा के रखते हैं डबल डोटी बिस्कीट आदी इटली डोसा आदी का उससे सेवन करना हानी कारक है भींडी कक्डी और दूसरी पित वर्दक गर्मी बढ़ाने वाली चीजों से परहेज करने का शास्त्रों ने आगया दिया है सकंद पुरान के किदार खंड के 75 तर में है शीव जी नारज जी से कहते हैं कि शार्दे भैरो रागो हो शार्द रुतु में भैरो राग गात्तव्यर शीशरे तथा मालकोशिक रागो हेमंत रुतु में हिंद लोकक राग सुन्ने गाने से स्वास्तिलाब मधुरता प्रसंता आदि में बरत्योती वसंत रुतु में दीपक राग गाना सुनना गृष्मे श्री राग संग्य गाना जाएए एक ऐसी भारत्य संस्कृतिय के आउशत से तो लाब हो परहेज से भी लाब हो, राग रगिमियों से भी तुम्हारा तन, मन और मती उज्वल आत्मसुख को प्राप्तो हो इस भारत्य संस्कुट्टी की गरिमा अद्भूत है झाल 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 मन घज्वल आत्मसुटी की गरिमा देक्शना है